नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Jyotsna mobile care में आप सभी को स्वागत करते हैं। दोस्तों आज हमारे पास एक oppo A52 का मोबाइल कुरियर हुआ है। इसका प्रॉब्लम है दोस्तों, ये डेड कंडीशन पे हमारे पास आया है। जो भी कंडीशन पे हमारे पास आया है दोस्तों, मैं डायरेक्टली इसको आपके सामने ही शो कर रहा हूँ। इसका कैमरा वगैरह को मैंने ओपन किया हूँ, लेकिन इसका सीपीयू और इसका बैक साइड का जो सील्ड है पावर आईसी के ऊपर, ये सब पहले ओपन था और इस पर क्या काम हुआ है मुझको अभी पता नहीं। इसको हम ट्रेस करेंगे इस वीडियो पे। तो पहले हम चार्जर केबल इंसर्ट करके चेक कर लेते हैं कि इस पर कितना हमारी करंट कंज्यूम करता है। ये देखिए, ये point zero two, point zero four इस तरह से कुछ अब नॉर्मल की हमारी करंट कंज्यूम करती है और ये मोबाइल पे कुछ रिस्पॉन्स नहीं है। इस कंडीशन से हमको फॉल्ट के ऊपर क्या फॉल्ट हो सकता है ये अभी मालूम नहीं हो सकता, क्योंकि पता नहीं हो सकता इस पे कहाँ से प्रॉब्लम है। ये तो एक अजब सी रीडिंग्स ले रहा है, बैटरी लगाए या ना लगाए, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू या ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर इस तरह से कुछ रीडिंग्स लेता है, चार्जिंग पावर कंज्यूम करती है। तो अब दोस्तों हमारी सेकंड ऑप्शन है, इस पे हम डीसी पावर सप्लाई में चेक करेंगे कि इस पे कितना रीडिंग्स लेता है हमारी डीसी पावर सप्लाई, ताकि हम कंफर्म हो जाए कि ये सेक्शन कहाँ से सेक्शन से प्रॉब्लम है। जब हम इस पे पावर की को प्रेस करते हैं, ये 340 फिर डाउन होके 280 इस तरह से कुछ अब नॉर्मल ये भी रीडिंग्स लेता है। ये जो रीडिंग्स लेता है इस पे, इससे भी हमको कंफर्म नहीं हो सकते कि इस पे कहाँ से प्रॉब्लम हो सकता है। सीपीयू भी शॉर्ट हो सकती है इस कंडीशन पे और अदरवाइज़ कहीं से शॉर्टिंग भी हो सकता है। तो जब तक हम इसको ट्रेस नहीं कर सकते कम्प्लीटली, इसको इसके ऊपर हम बता नहीं सकते कि इस पे कहाँ से प्रॉब्लम है, क्योंकि ये जो रीडिंग्स ले रहा है ये एक अजब सी रीडिंग्स ले रहा है। पहले जो काम हो रहा था दोस्तों वो सब कुछ अलग है, लेकिन अब जो नया नया फॉल्ट आ रहा है मार्केट में, वही फॉल्ट अभी दिमाग में घुसना थोड़ा मुश्किल है। हम आज इस वीडियो पे इसको ट्रेस करेंगे कि इसका प्रॉब्लम कहाँ से है। ये तो कहीं से शॉर्टिंग वगैरह मुझको नहीं लगता है, क्योंकि डीसी पावर सप्लाई में तो रीडिंग्स ले रहा है और चार्जिंग पे zero two zero four zero four zero two zero four इस तरह से ले रहा है। आज की वीडियो में इसको कम्प्लीटली ट्रेस करेंगे ये कहाँ से इशू है। इसका पावर आईसी के पास उसका तो सील्ड ओपन है, लेकिन इस पर कुछ काम वगैरह मुझको लगता है कि नहीं हुआ है। ये जो काम हुआ है मुझको लगता है कि इसका पावर जो शॉर्ट किलर होता है, शॉर्ट किलर इस पर इंजेक्ट किया गया है और अदरवाइज इस पर कुछ काम नहीं हुआ है। शॉर्ट किलर कभी-कभी बंदे क्या करते हैं कि पाँच मिनट तक इसको सोल्डरिंग करके छोड़ देते हैं तो पहले हम इसका जीआर वैल्यू ले लेते हैं कि बैटरी कनेक्टर के पास ये कहीं से सेटिंग वगैरह है या नहीं। यहाँ से तो कुछ भी सेटिंग वगैरह नहीं है दोस्तों। और अब दोस्तों यहाँ से हम चेक करेंगे कि चार्जर को इंसर्ट करके यहाँ से हमारी कुछ जो हमारी बैटरी कनेक्टर के पास हमारी आईडी और थर्मल की लाइन को चेक करेंगे और हमारी वी बैट पर कितना वोल्टेज आ रहा है इसको भी चेक करेंगे, क्योंकि ये सबको चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। जब तक आपको बैटरी कनेक्टर के पास थर्मल और आईडी और टी हमारी बैटरी कने we bat पर कुछ वोल्टेज फ्लक्चुएशन ना हो उस टाइम से तो ये सेट भी ज़िंदा नहीं हो सकता। तो पहला हमारा काम है चार्जर केबल इंसर्ट करके हमारी बैटरी कनेक्टर के पास हमको थर्मल और आईडी और हमारी बैटरी we bat पर कितना वोल्टेज आ रहा है इसको ट्रेस करना। जबकि ये जो एबनॉर्मल रीडिंग्स आती है इस कंडीशन पे तो पहले चेक करना उसका बैटरी आईडी और थर्मल पर कितना कितना वोल्टेज आ रहा है, ऐसे ही हम ऐसे ही आपको पता चल जाएगा कि प्रॉब्लम कहाँ से है। ये देखिए यहाँ से उसका वी बैट पर कुछ भी वोल्टेज शो नहीं कर रहा है और इसका आईडी पर भी कुछ भी वोल्टेज शो नहीं कर रहा है और उसका टीएच पर भी कुछ भी वोल्टेज शो नहीं कर रहा है। और सॉरी एक सेकंड, मुझको लगता है कि यहाँ से हमारी चार्जर केबल इंसर्ट ठीक से नहीं हुआ है, क्योंकि इस पर हमारी वी बस पर भी वोल्टेज नहीं आ रहा है। और एक बार चेक करते हैं कि चार्जर केबल इंसर्ट करके। अब तो चार्जर केबल इंसर्ट हो गया दोस्तों। अब यहाँ से हमारी देखिए फिर एक बार वी बैट पर कुछ भी वोल्टेज नहीं है, ये आ रहा है, ये हमारी पॉइंट जीरो फोर जो आ रहा है ये इतना ही आएगा। ये आईडी और टीएस पर वोल्टेज आ रहा है 0.5 और 0.4 की वोल्टेज यहाँ से आ रहा है आईडी और टीएस पर। और यहाँ से हमारी वी बैट पर कुछ वोल्टेज हमको 2.9 से 3.7 तक कुछ वोल्टेज यहाँ से फ्लक्चुएशन होना चाहिए, जो कि यहाँ से कुछ भी वोल्टेज नहीं मिल रहा है। और यहाँ से हम वी बस को चेक करेंगे, वी बस यहाँ से ओके है और हमारी टी एच और I D पर 0.5 और 0.4 की सप्लाई मिल रहा है। और यहाँ से हमारी वी पी एस आउटपुट कम्प्लीटली हो रहा है। जब यहाँ से हमारी वी पी एस कम्प्लीटली आउटपुट हो रहा है और हमारी वी बैट पर कुछ भी सप्लाई नहीं मिल रहा है और हमारी आईडी और टी एस बन रहा है, तो इस कंडीशन से हमको लग रहा है कि ये कहीं से सेटिंग है। ये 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 देखिए ये 0.8 वोल्टेज भी आ रहा है। यहाँ से हम अभी चेक करेंगे कि हमारी वर्क कर हमारी एल डी ओ सेक्शन पे और कितना कितना वोल्टेज आ रहा है। ये देखिए 0.8, यहाँ से 0.8 आना चाहिए या फिर 0.9 आना चाहिए। यहाँ से कुछ भी वोल्टेज शो नहीं हो रहा है।
यहाँ से भी हमको कुछ वोल्टेज शो होना चाहिए, क्योंकि ये जितने भी कॉइल्स है एक सारी के सारी कॉइल पर वोल्टेज हमको शो होना चाहिए। ये देखिए, ये 0.9 के वोल्टेज शो हो रहा है। पावर आईसी तो मुझको लगता है कि वोल्टेज आउटपुट कर रहा है, लेकिन यहाँ से एक बार हम बैटरी को इंजेक्ट करके चेक करते हैं कि इस पर एक्चुअली कहाँ से ये जो प्रॉब्लम है ये कहाँ से है। तो फिर एक बार हम चेक करेंगे, ये 0.8 की वोल्टेज की लाइन है, 0.8 यहाँ से आ रहा है, यहाँ से कुछ भी वोल्टेज नहीं आ रहा है, लेकिन यहाँ से 0.9 या 0.8 मेरा मैं जिस तरह से स्टडी किया हूँ मुझको लगता है कि यहाँ से आना चाहिए। यहाँ से भी 0.9 आ रहा है और यहाँ से 2.0 वोल्टेज आ रहा है, लेकिन 2.0 की वोल्टेज यहाँ से स्टेबल नहीं रह रहा है, ये फ्लक्चुएशन हो रहा है, जबकि बैटरी लगाने के टाइम पे ये फ्लक्चुएशन नहीं होना चाहिए। और ये 2.0 की वोल्टेज ये 1.1 वोल्ट की लाइन है, जबकि यहाँ से कुछ भी वोल्टेज हमको शो नहीं हो रहा है। यहाँ से 1.1 वोल्ट की लाइन अगर नहीं मिलेगा तो हमारी यूएफएस एक्टिव नहीं होगा। और यहाँ से हमारी 1.8 वोल्ट की सप्लाई भी आ रहा है। ये जितने भी हमारे वोल्टेज आउटपुट हो रहा है, 0.8 वोल्ट की सप्लाई आ रहा है, 1.8 वोल्ट की सप्लाई आ रहा है, 2.0 की वोल्टेज आ रहा है, और हमारी 1.1 वोल्ट इस पे मिसिंग है। लेकिन यहाँ से 0.8 और 2.0 वोल्टेज कम्प्लीटली आ रहा है। तो अब दोस्तों यहाँ से हम जो 1.1 वोल्ट की लाइन पर जीआर वैल्यू लेंगे, एक्चुअली इस पे जीआर वैल्यू कितना आना चाहिए और जीआर वैल्यू पे ये जो जीआर वैल्यू यहाँ से हम 1.1 वोल्ट की लेंगे उस पे जीआर वैल्यू पे शॉर्ट बता रहा है या फिर जीआर वैल्यू लो आ रहा है। लेकिन इस पे जीआर वैल्यू लो आएगा क्योंकि ये 1.1 वोल्ट की लाइन है जो कि लो वोल्टेज हाई एम्पियर में चलता है। इस पे हम अभी जीआर वैल्यू लेंगे। एक सेकंड दोस्तों, इस पे हमारी मल्टीमीटर पर बैटरी ड्रेनेज हो गई है। अब हम बैटरी एक न्यू रिप्लेस करके फिर एक बार यहाँ से ट्रेस करेंगे। यहाँ से दोस्तों जो हमारी 1.1 वोल्ट की लाइन है उसको ट्रेस करेंगे और ये वोल्टेज क्यों नहीं आ रहा है और कहाँ से इसका सेटिंग है इसको ट्रेस करेंगे। तो पहले दोस्तों हम इस बोरेनो सीमा स्टिक के थ्रू हम इसका जीआर वैल्यू लेंगे। बोरेनो सीमा स्टिक पे दोस्तों oppo A52 में आपको बैटरी के टी एच और I D पर जीआर वैल्यू शो करेगा बोरेनो सीमा स्टिक पे, हार्डवेयर सॉल्यूशन पे, लेकिन यहाँ से जीआर वैल्यू नहीं आएगा। जीआर वैल्यू ट्रेस करने का तरीका है, हम इसको रेजिस्टेंस मोड में चेक करेंगे। रेजिस्टेंस मोड में आपका किलो ओम्स आएगा तो ये लाइन सही रहे। और एक बार आपको बता रहा हूँ कि आपकी लेटेस्ट फ़ोन जितने भी है, जितने भी हमारी एस डी ए और एस सी एल लगी हुई है या फिर टी एच और I D लगी हुई है लेटेस्ट फ़ोन पे, अगर आप जीआर वैल्यू लेंगे डायोड मोड में तो यहाँ से कुछ भी शो नहीं करेगा। अगर आप इसको रेजिस्टेंस मोड में चेक करेंगे तो ये वैल्यू शो करेगा आपकी कुछ किलो ओम्स में।
और हाई किलो ओम्स में ये रेजिस्टेंस ये रेजिस्टेंस शो करेगा। जब तक ये देखिए, ये ये आप डायोड वैल्यू में जितने बार चेक करेंगे यहाँ से कुछ भी नहीं शो करेगा। जब इसको रेजिस्टेंस वैल्यू में आप चेक करेंगे ये शो करेगा। यहाँ से हमारी 291 किलो ओम्स की है और इसका नीचे शायद आईडी है, ये देखिए 418 किलो ओम्स की है। जब तक ये दोनों आपकी किलो ओम्स में शो करेगा आपकी वैल्यू, तो आप समझ लेना कि ये लाइन हमारी ओके है। अब दोस्तों यहाँ से हम पावर आईसी के पास जीआर वैल्यू लेंगे। पावर आईसी के पास जीआर वैल्यू इस क्यों लेंगे, क्योंकि हमारी दो या थ्री, दो या तीन वोल्टेज यहाँ से बन रहा है और बाकी 1.1 वोल्ट की लाइन नहीं बन रहा है। अब दोस्तों यहाँ से हम जीआर वैल्यू लेने के बाद हमको पता चलेगा कि कौन सा लाइन पर हमारी सेटिंग है। ये हमारी 2.0 वोल्ट की लाइन है, ये है, ये देखिए ये तो हमारी 187 की रीडिंग से आ रहा है। मुझको लगता है कि ये लाइन भी सही है, अदरवाइज लाइन कुछ सेटिंग के वजह से इस लाइन को ब्रेक है, क्योंकि ये 187 आ रहा है तो ये लाइन सेटिंग नहीं हो सकता, क्योंकि ये 187 इसलिए आ रहा है कि ये लो ड्रॉप आउट की वोल्टेज है, ये 1.1 वोल्ट की लाइन है। ये जो एलडीओ सेक्शन है ये इस तरह से रीडिंग आएगा और इसको कभी-कभी आप अगर टेम्परेचर हीट होगा बोर्ड पे, अगर बोर्ड अगर हीट होगा तो ये कभी-कभी आपकी जीआर भी आएगी 35 33 ओम्स की, ये सेटिंग भी आएगी। लेकिन ये लाइन मुझको लगता है कि कुछ भी इशू नहीं है, लेकिन इस लाइन पर वोल्टेज आना चाहिए 1.1 वोल्ट, जो कि नहीं आ रहा है। आगे कुछ लाइन सेटिंग के वजह से इस तरह से इस कंडीशन पे है। आगे एक रजिस्ट आगे एक कैपेसिटर को ओपन किया गया है। वो कैपेसिटर को क्यों ओपन किया गया है इसको ट्रेस करेंगे। वो कैपेसिटर के पास क्या सेटिंग है या नहीं है इसको ट्रेस करेंगे। तो ये जो कॉइल है, ये कॉइल के पास 1.1 वोल्ट की लाइन आ रहा है कि नहीं आ रहा है, इसको कंफर्मेशन के लिए पहले हम ये जो कॉइल है इसको कॉइल एलडीओ कॉइल को इसको ओपन करेंगे। एलडीओ कॉइल को ओपन करने के बाद इसका जो दो हिस्से होते हैं, एक हिस्से पर हमारी वोल्टेज मिलना चाहिए। अगर एक हिस्से पर वोल्टेज मिल गया तो हम समझ लेंगे कि वो लाइन सही है, आगे का लाइन कुछ ब्रेक है, उसका दूसरा जो दूसरा हिस्सा होता है कॉइल की। तो पहले हम यहाँ से थोड़ी सी रोजिन इस्तेमाल करेंगे और यहाँ से वन पॉइंट, ये तो वन पॉइंट वन वोल्ट की लाइन है, तो यहाँ से हम टू वोल्ट तक इंजेक्ट कर सकते हैं, ज़्यादा टाइम तक इंजेक्ट नहीं कर सकते हैं। और इसको थोड़ी सी हम टू वोल्ट और फाइव एम्पियर में इंजेक्ट करेंगे कि कौन सा लाइन पर सेटिंग बता रहे हैं कि नहीं। अगर कौन सा लाइन, अगर इस कोई भी लाइन हमारी पिघलता हुआ नज़र आएगा तो हमको तुरंत ही पता चल जाएगा कि वो लाइन पे सेटिंग है।
हम वो, हम वन पॉइंट वन वोल्ट की लाइन पर क्यों ट्रेस कर रहे हैं कि क्योंकि और अदरवाइज सब लाइन पर वोल्टेज आ रहा था, सिर्फ वन वन वोल्ट की लाइन नहीं है, जबकि इसका जी आर वैल्यू बहुत ही लो आ रहा है, तो इसीलिए हम इस पर ट्रेस किए। तो एक बार रोजन इस्तेमाल करके इसको हम टू वोल्ट इंजेक्ट करके चेक कर लेते हैं कि कहीं से कुछ कंपोनेंट वगैरह पिघलता हुआ नज़र आएगा तो हमारी काम आसान हो जाएगी। ये जो कंडीशन पे दोस्तों फॉल्ट को फाइंड करना थोड़ा मुश्किल है। इस कंडीशन पे थर्मल कैमरा भी शायद काम नहीं करेगा, क्योंकि इस कंडीशन पे कहीं से भी आपको सेटिंग नहीं मिलेगी और कहीं से ये जो सेटिंग है ये सेटिंग आपको ढूंढने में बहुत टाइम लगेगा और कहीं से बोर्ड हीट भी नहीं होगी। ये इस तरह से एक सेटिंग है जो कि काफ़ी सारे टेक्नीशियन इस पे फंसते हैं। और मेरे ख्याल से मैं जो बोलता हूँ दोस्तों, मैं डायरेक्टली बात बोलता हूँ, मैं इधर उधर बात को घुम इधर उधर काम पे हम बात को घुमाना नहीं चाहता हूँ। यहाँ से हम टू वोल्ट इंजेक्ट करते हैं। टू वोल्ट इंजेक्ट करने के बाद यहाँ से कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है। पीसीबी में कोई भी कंपोनेंट कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है। जिस तरह से फ्रेश बोर्ड है उसी तरह से है, यहाँ से कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है। तो एक बार ये कॉयल को हम ओपन करके चेक करना चाहिए, क्योंकि 1.1 वोल्ट की लाइन उसका दूसरे हिस्से पे आ रहा है कि नहीं। अगर दूसरे हिस्से पे भी नहीं आ रहा होगा तो पावर आईसी भी ख़राब हो सकती है। तो यहाँ से जितने भी बार हम ट्रेस करेंगे, जितने भी बार हम इंजेक्ट करेंगे 2.0 वोल्ट, यहाँ से कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा पीसीबी में। यहाँ से कहीं भी कोई भी कंपोनेंट यहाँ से हमको लगता है कि कोई भी कंपोनेंट पिघलता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। ऊपर का जो एक कैप ओपन है वो कैप कौन कौन सी साइड पे जाती है, वो क्या ऊपर का जो कैप ओपन है वो कैप पे कितना वोल्टेज आना चाहिए इसको ट्रेस करेंगे। वो वोल्टेज तो वो लाइन भी तो हमको लग रहा है कि शॉर्ट है। ये देखिए, ये जो लाइन है ये वो लाइन भी शॉर्ट है और ये लाइन तो हमारी शॉर्ट नहीं है, लेकिन ये 187 की 168 इस तरह से कुछ रीडिंग्स लेता है। अब दोस्तों हम चेक करेंगे कि वो जो लाइन है 1.1 वोल्ट की लाइन है, 1.1 वोल्ट की लाइन कहाँ से जाती है और 1.1 वोल्ट की लाइन की ट्रेस करेंगे यहाँ से।
ये देखिए, ये नीचे जितने भी कैप है वो कैप के पास जा रहा है 1.1 वोल्ट की लाइन, और ये डायरेक्टली वो कॉयल के थ्रू वो हमारी यूएफएस पर जाती है और हमारी सीपीयू को जाती है। अदरवाइज किसी जगह पर भी ये वोल्टेज नहीं जा रहा है। एक तो ये सीपीयू पे जा रहा है, एक दो तीन चार पाँच, और ये पूरा वोल्टेज जा रहा है यूएफएस के पास। यूएफएस के पास इसका सारी के सारी वोल्टेज आ रहा है। और ये तो लाइन है दोस्तों, ये एक लाइन हमारी, हम हम कंफर्म हो गए कि ये लाइन हमारी। ये जो दूसरे लाइन है, ये दूसरे लाइन कहाँ से जा रहा है, एक तो ये लाइन जा रहा है, ये बहुत सारा कैप में जा रहा है, ये भी 1.8 वोल्ट की लाइन है। ये जो ऊपर का जो कैप ओपन हुआ है, ऊपर का जो कैप ओपन हुआ है वही कैप के बारे में बात कर रहा हूँ। वही कैप की वोल्टेज बहुत सारा विरेज लाइन निकलते हैं, ये विरेज की सप्लाई है। वो विरेज लाइन एक नेटवर्क आई से लेकर हमारी सेंसर से वो जितने भी कैप नीचे है वो कैपेसिटर के पास जा रहा है। वो जो हमारी जिस तरह से हमारी 1.1 वोल्ट की लाइन आ रही थी उसी तरह से वही कैप पे जा रहा है। तो ये जो लाइन है दोस्तों, ये लाइन को ट्रेस करेंगे हम। आपके पास अगर बोलेनो है, अगर आपके पास नहीं भी है तो मेरे वीडियो को आप पुश करके देख सकते हैं कि ये लाइन कहाँ कहाँ से जाती है। मैं इस वीडियो पे आपको कम्प्लीटली इसका लाइन जो ट्रेसिंग जो लाइन है, जो 1.8 वोल्ट की लाइन जो हमने बताया और 1.1 वोल्ट की जो ट्रेसिंग है वो कहाँ कहाँ से जाती है ये आपको तो बता दिया। आपको मैंने बताया था कि जब ये हीट होगा उस टाइम से ये एक साइड जीरो वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि ये लो ड्रॉप आउट की लाइन है और एक साइड हमको वैल्यू शो करेगा। यहाँ से हमको लग रहा है कि कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है ऊपर का, लेकिन जो 1.8 वोल्ट की लाइन है वो तो सेटिंग है, इसको हम ट्रेस करेंगे। वही 1.8 वोल्ट की लाइन सेटिंग के वजह से वही नीचे का जो 1.1 वोल्ट की लाइन यहाँ से ब्रेक है। अगर 1.8 वोल्ट अगर आपकी यहाँ से सही हो जाएगा तो 1.1 वोल्ट भी आ जाएगा। क्यों इस तरह से है? वो कंपनी ने इसी तरह से सर्किट डिवाइडर सर्किट बनाया है ताकि अगर 1.8 वोल्ट की लाइन अगर मिसिंग हो तो 2.0 वोल्ट की लाइन फ्लक्चुएट होगा और 1.1 वोल्ट की लाइन नहीं आएगी। इस तरह से सर्किट कंपनी ने बनाया है। तो अब दोस्तों यहाँ से हम चेक करेंगे कि यहाँ से कितना वोल्टेज आ रहा है। यहाँ से अगर हमारी 1.1 वोल्ट आ गया तो हम समझ लेंगे कि वही लाइन हमारी कुछ भी इशू नहीं है, हमारे दूसरे जो लाइन है वही लाइन पर हम ट्रेस करेंगे। एक हिस्से पे हमको यहाँ से आना चाहिए 1.1 वोल्ट। ये देखिए मैंने बोला था कि ये हमारी 1.1 वोल्ट की लाइन है जो कि यहाँ से आ रहा है।
ये देखिए यहाँ से 1.1 वोल्ट की लाइन यहाँ से आ रहा है और दूसरे हिस्से में जब इस पर कॉयल लगेगा तब इस पर एक्टिव हो जाएगा। यहाँ से कॉयल को अगर लगा देंगे तो ये वोल्टेज नहीं आएगा क्योंकि आगे का लाइन कुछ सेटिंग है। क्या सेटिंग है, मैंने पहले आपको बिटमैप में बिटमैप के थ्रू बताया कि जो ऊपर का जो लाइन है वो कहाँ से जाती है कहाँ तक, और नीचे का जो लाइन है जो 1.1 वोल्ट की लाइन है वो कहाँ से जाती है। अब हमको काम, अब हमारा काम है कि हमारी जितने भी लाइन पर हमारी ये जो वोल्टेज आ रही है सीपीयू और यूएफएस को छोड़ के बाकी जितने भी कैप है वो कैप को पहले हम ट्रेस करेंगे कि वही कैप के पास कहीं से सेटिंग है या नहीं है। सेटिंग कैसे ट्रेस करेंगे, ये तो देखिए ये 23 ओम्स की सेटिंग से है हमारी सेंसर की लाइन पर, और नीचे का जो लाइन है सेंसर की लाइन पर तो अगर आप वोल्टेज इंजेक्ट करेंगे तो यहाँ से कुछ भी कंपोनेंट आपको हीट नज़र नहीं आएगा। यहाँ से हम ट्रेस करेंगे जितने भी हमारी सेंसर की लाइन पर जितने भी कैप लगती है वो कैप को पहले ट्रेस करेंगे क्योंकि कैप भी कहीं से भी लीकेज हो सकती है। कैप की लीकेज की वैल्यू बता देता हूँ। कैप अगर लीकेज होगा तो आपकी point zero two zero one two zero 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 या फिर जीरो वन या फिर जीरो टू इस तरह से कुछ ओम्स लेगा, तो आप समझ लेना है कि वही लाइन पर आपको ट्रेस करना है। अब मैं जितने भी कैप का वैल्यू ले रहा हूँ आप देख लीजिए कहीं से zero point zero one, zero point zero zero one की वैल्यू, ये देखिए ये एक कैप है जो कि जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन ले रहा है, ये देखिए पॉइंट जीरो जीरो वन ले रहा है। ये भी आपको कहीं कैपेसिटर मिलेगी जो कि जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन लेगा, वही कैपेसिटर को आपको फाउंड करना है। अदरवाइज जितने भी कैप है इन सब पे आपका 8 से लेकर ज़्यादा ओम्स लेने, जब जब जबकि आपकी कोई कैप में अगर 23 ओम्स की 30 ओम्स की सेटिंग आएगी तो वो समझ लेना है कि वो लाइन पर आपको ट्रेस नहीं करना है। और उसका फॉरवर्ड बायस में चेक करेंगे तो ये कुछ अलग सी वैल्यू शो करेगा, लेकिन आपकी जो कैपेसिटर में दोनों साइड आपको zero point zero zero one one की वैल्यू की आएगी ओम्स की, उस टाइम से समझ लेना है कि वही लाइन पे गड़बड़ है। तो यहाँ से हम जितने भी कैप है वो कैप को टी जी आर वैल्यू लेंगे जो जो कि उस लाइन से जुड़े हैं। मैं बता रहा हूँ कि जो कि उस लाइन से जुड़े हैं वही कैप का हमारी जी आर वैल्यू लेंगे। वही कैप का जी आर वैल्यू लेने से आपको वो लाइन को ट्रेस करेंगे, वो लाइन को ट्रेस कर सकते हैं। दूसरे लाइन को हमारी ट्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि वही लाइन पर हमारी सेटिंग है, दूसरे लाइन पर हमारी सेटिंग नहीं है, जो कि सेंसर की लाइन पर हमारी 1.8 वोल्ट की लाइन सेटिंग के वजह से हमारी ये फ़ोन डेड कंडीशन पे चला गया है। और ये 1.8 वोल्ट लाइन ओनली सेंसर पे नहीं जाता है दोस्तों, काफ़ी सारी विरेज सेक्शन, जो कि विरेज मैं आपको बता देता हूँ कि विरेज लाइन क्या होता है। कि विरेज लाइन दोस्तों वोल्टेज रेगुलेटिंग, अदरवाइज इस पर कुछ भी नहीं है। काफ़ी सारी बंदे, मेरे पास एक बंदे कॉल किया था, मुझको बोला कि सर मैं एक इंस्टीट्यूट ज्वाइन करके आ चुका हूँ, मेरा भीरेज में टाइम चला गया। मैंने बोला भीरेज क्या होता है? उसने बोला कि सर मैंने भीरेज कुछ समझ नहीं पाया कि भीरेज क्या है। एक छोटी सी उसको मैंने एग्जांपल दी है, भीरेज पाँच मिनट में भीरेज समझ आता है। भीरेज क्या है? वी आर ई जी जो फोर लेटर होता है। अरे आपकी माइंड में पहले घुसना चाहिए कि वी आर ई जी क्या है, भीरेज क्या है। वोल्टेज रेगुलेटिंग, आप एक हाई वोल्ट को लो वोल्ट में रेगुलेट कर रही है, डिवाइड कर रही है, एक हाई वोल्ट रेगुलेट हो रही है। एक हमारी एल डी ओ कैसे काम करता है, एक उसका ई एन सप्लाई होती है, एक हमारी प्लस फाइव या फिर हमारी वी बैट होती है, या फिर थ्री पॉइंट जीरो वोल्टेज होती है, एक सी पी यू से एनेबल्ड सिग्नल आती है, एक L D O supply output होती है, लो ड्रॉप आउट वोल्टेज, इसको हम वीरेज सप्लाई बोलती है। ये सिंपल सी फंडा है, ये आपके माइंड में घुसना चाहिए कि वी आर ई जी ये जो फोर लेटर है ये पाँच छः दिन या दस दिन का कोर्स नहीं है, ये सिर्फ पाँच मिनट का काम है। वीरेज सप्लाई क्या होती है, ये हर एक बंदा बोल देता है बस वीरेज क्या होता है, वीरेज क्या, एक बड़ा पहाड़, एक बड़ा पहाड़ चला आता है कि वीरेज की सप्लाई क्या होती है। अरे वीरेज की सप्लाई कुछ नहीं, वीरेज की सप्लाई सिर्फ वोल्टेज रेगुलेटिंग है, अदरवाइज कुछ भी नहीं। आपको ये बात आपके दिमाग में घुसना चाहिए कि एक पाँच वोल्ट की लाइन को ड्रॉप आउट करके तीन वोल्ट या दो वोल्ट में बनाने को वीरेज किया जाता है। या फिर हम, या फिर आपकी वीपीएच लाइन, आपकी पावर, मान लो आपकी पावर आईसी के पास वीपीएच जा रहा है, वीपीएच जो आउटपुट जितने भी वोल्टेज कर रहा है, जो हमारी लग रहा है कि VREG L six, VREG L eight, VREG L nine, ये सब क्या है? Voltage regulating L D O six, voltage regulating L D O eight, voltage regulating L D O nine, ये सब का यही फंडा है। वोल्टेज को रेगुलेट करके एल डी ओ के थ्रू एक कैप बैठाकर वो सी पी यू को देता है या फिर अदरवाइज कुछ सेक्शन को देता है। वही फंडा आपके दिमाग में घुसना चाहिए। कुछ भी वो वीरेज की लाइन में आगे आपको बताऊंगा कि वीरेज जो जो वीरेज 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 आजकल चलता है और वीरेज कुछ भी नहीं है, सिर्फ वोल्टेज रेगुलेटिंग। अभी फिर हम टॉपिक पर आते हैं। ये देखिए यहाँ से दोनों कैप हमको नजर आ रहा है कि zero point zero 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 one की सेटिंग आ रहा है। वो zero point zero zero one की जो सेटिंग आ रहा है, दो कैप यहाँ से हमने, ये देखिए ये एक कैप है और ये दूसरा कैप है, ये एक कैप है जो कि देखिए ये पूरा जीरो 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 बता रहा है और दूसरे कैप में, और ये एक कैप है। मैं और थोड़ा जूमिंग करके बताता हूँ आपको, थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन हो जाए।
ये देखिए पूरा जीरो जीरो आ रहा है और ये हमारी बोर्ड अभी कूलिंग है तो ये वैल्यू आएगा। मैं बताया कि बोर्ड अगर टेम्परेचर में होगा तो ये हमारी ओम्स हमारी नीचे आ जाएगी। तो ये हमारी जीआर वैल्यू ये देखिए ये अभी भी ट्वेंटी टू ओम्स की सेटिंग से और ये हमारी ये एक कैप है, ये भी देखिए ये भी जीरो जीरो है, ये भी जीरो जीरो है। यहाँ से हम वोल्टेज इंजेक्ट नहीं करेंगे, यहाँ से हम दोनों कैप को ओपन करके चेक करेंगे कि ये दोनों कैप पे एक कैप शॉर्टिंग है या फिर अदरवाइज इस पे कहीं से सेटिंग है। ये दोनों कैप को ओपन करके यहाँ से हम इसका जीआर वैल्यू लेंगे और जीआर वैल्यू यहाँ से एक भी पे बजर आएगा तो एक भी कैप शॉर्ट होगा तो हमारी वीरेज 1.8 वोल्ट की लाइन हमारी शॉर्ट बताएगी। फिर एक बार आते हैं दोस्तों वीरेज के ऊपर, और वो बंदा जो बंदा मेरे पास कॉल किया था कि बोला कि सर आप ऑसिलोस्कोप हमको थोड़ा सिखा देंगे, और एक बार बोला कि सर ऑसिलोस्कोप में किसी ने उनको बोला कि ऑसिलोस्कोप में नेटवर्क सेक्शन काउंट नहीं किया जा सकता। मैंने बोला हाँ सही है, ऑसिलोस्कोप में नेटवर्क सेक्शन की काउंट नहीं किया जा सकता, उस पर हाई फ्रीक्वेंसी रहती है, लेकिन आपके पास तो ओनली नेटवर्क सेक्शन का काम नहीं आएगा। अगर नेटवर्क सेक्शन आएगा भी तो 80% टेक्नीशियन क्या करते हैं, पहले डब्ल्यू टी आर चेंज करते हैं। मान लो कि आपके पास एक रेडमी एटी ए का फ़ोन है, रेडमी एटी ए का फ़ोन आपके पास एक नेटवर्क सेक्शन पर आए तो पहले आप क्या करेंगे, उस पर डब्ल्यू टी आर चेंज करेंगे या फिर सिमास्टिक चेक ओपन करके उसका एक्सो सिग्नल को चेक करेंगे, उसके बाद उसका वोल्टेज को ट्रेस करेंगे। इतने सब ट्रेस करने से बाद कस्टमर आपसे रहेगा या फिर चला जाएगा। दोस्तों हम कुछ कमाई करने के लिए रिपेयरिंग करते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि एक एक टेक्नीशियन हमारी इस कमाई हमारी इस कमाई से भी घर चलता है। तो एक हम सोचते हैं कि हमारे पास एक कस्टमर आए तो जल्द से जल्द वो कस्टमर हमसे वो काम निपट कर जल्द से जल्द कैसे चला जाए, हम भी कुछ पैसे इनकम करें, हम उस लाइन पर रहते हैं। तो इस कंडीशन पे अगर आप ऑसिलोस्कोप के पीछे भाग जाएंगे तो नेटवर्क सेक्शन पर काम नहीं होगा। और एक बंदा जो आपके पास रहेगा जो कि छोटा मोटा काम करता होगा वो डब्ल्यू टी आर चेंज करके वो काम को निपटा लेगा। तो उस कंडीशन पे आप ऑसिलोस्कोप के पीछे भाग जाएंगे। ऑसिलोस्कोप काफ़ी सारी बंदे बोलते हैं कि ऑसिलोस्कोप में क्या काम होता है। ऑसिलोस्कोप में बहुत कुछ काम होता है। नेटवर्क सेक्शन में जो बात बोली है, नेटवर्क सेक्शन पे हाई फ्रिक्वेंसी होती है, लेकिन अदरवाइज सेक्शन तो मोबाइल पे है ना, आपके पास ओनली नेटवर्क सेक्शन का तो काम नहीं आएगा, डिस्प्ले सेक्शन का भी काम आएगा। आजकल की तो 80% फ़ोन सीपीयू से ही होता है, सीपीयू रिबल करो काम ख़त्म। आजकल के 80% फ़ोन जितने भी हम पहले जो काम करते हैं अभी वही काम अभी नहीं है हमारे पास।
जो पहले पहले हम जो काम करते हैं, जो कमाई करते रहते थे, वही काम अभी बिल्कुल भी मार्केट में नहीं है दोस्तों। अभी आपको जो फॉल्ट मिलेगा, आज जो फॉल्ट मैं ट्रेस कर रहा हूँ आप देख रहे होंगे, वो फॉल्ट को मैंने भी बहुत टाइम तक इस पर मैं इस पर स्पीड फॉरवर्ड क्यों नहीं किया, क्योंकि आपको डायरेक्टली जानकारी हो कि इस पर कहाँ से फॉल्ट हो। ये देखिए, ये कैप यहाँ से शटिंग नज़र आ रहा है, आपको भी डायरेक्टली इस पर देखा रहा हूँ कि ये कैप शटिंग नज़र आ रहा है। ये कैप कैसे हमने फाउंड किया, जब हमने बिट मैप के थ्रू इसको लाइन ट्रेस किए, वही लाइन पर सब हमने ट्रेस किए। तो पहले हमको इसको वन आवर तक इस पर हम जी आर वैल्यू लिए। वन आवर की पेशेंस आपके पास होना चाहिए कि वन आवर की आपको जी आर वैल्यू लेना, लेने के लिए आपके पास पेशेंस होना चाहिए। मैं अगर इसको आधा अधूरा छोड़ देता तो ये तो काम नहीं बन पाता। अगर कोई टेक्नीशियन के पास गया होता तो ये सीपीयू उठा देता। मैंने ये वीडियो को क्यों अपलोड किया, क्योंकि आप लोगों की कुछ ना कुछ हेल्प हो जाए। और मैं ओसिलोस्कोप के ऊपर एक बड़ा स्टोरी डालूंगा। ओसिलोस्कोप के ऊपर जो भी जिनका डाउट है इन सब का मैं क्लियर कर दूंगा। ओसिलोस्कोप में नेटवर्क सेक्शन की बात सही है, नेटवर्क सेक्शन पे काफ़ी हाई फ्रीक्वेंसी होती है, वो बात अलग है, लेकिन ओसिलोस्कोप में और सब कुछ होता है जो कि जो बंदा बोलता है कि कुछ भी नहीं हो सकता, ओसिलोस्कोप में सब कुछ होता है। डाटा और क्लॉक की लाइन को कैसे काउंट करेंगे, इस सब का एक बड़ा वीडियो मैं आगे ज़रूर अपलोड करूँगा। ये देखिए दोस्तों, ये हमारी जी आर वैल्यू यहाँ से 278 हो गया, जबकि यहाँ से हमारी 23 ओम्स की सेटिंग आ रहा था। अब दोस्तों हम मदरबोर्ड को क्लीन कर देंगे। क्लीन करने के बाद यहाँ से हम ट्रेस करेंगे कि जो हमारी लाइन पे सेटिंग आ रहा था वो लाइन पे हमारी वोल्टेज आ रहा है या नहीं। अगर वो लाइन पर हमारी 1.8 वोल्ट की सप्लाई आ गई और हमारी we bat पर कुछ वोल्टेज फ्लक्चुएशन होने लगा गया, तो उस टाइम से हम समझ लेंगे कि वो लाइन पे हमारी ओके है। तो अब दोस्तों यहाँ से हम चेक करेंगे कि यहाँ से हम फिर एक बार यहाँ से यहाँ से जी आर वैल्यू हमारी ओके हो गया, जी आर वैल्यू की हमारी कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी। अब दोस्तों हम चेक करेंगे यहाँ से चार्जर फ्लेक्स इंसर्ट करके और यहाँ से चार्जर लगाकर यहाँ से हमारी बैटरी कनेक्टर के पास हमारी we bat की सप्लाई फ्लक्चुएशन हो रहा है कि नहीं। टू पॉइंट मैंने पहले जब वीडियो स्टार्टिंग किया था मैं बोला था कि यहाँ से वी बैट पर हमको कुछ वोल्टेज मिलना चाहिए, जो कि विदाउट बैटरी से हमको टू पॉइंट समथिंग, ये देखिए ये हमारी टू पॉइंट से फोर पॉइंट तक वोल्टेज फ्लक्चुएशन होने लगा है। अब दोस्तों यहाँ से हम चेक करेंगे कि हाई एल यहाँ से बनता है कि नहीं। ये देखिए हाई एल यहाँ से बन रहा है। अब दोस्तों यहाँ से हम बैटरी कनेक्टर को इंजेक्ट करेंगे। इंजेक्ट करने के बाद फिर एक बार यहाँ से हम ट्रेस करेंगे, यहाँ से हमारी 1.1 वोल्ट की लाइन बनता है कि नहीं। ये 2.0 वोल्ट की लाइन है, लेकिन 1.1 वोल्ट शायद ये ऑन हो गया, सेट किया, फिर इस तरह से कुछ लोड ले गया। ये 1.1 वोल्ट की लाइन है, यहाँ से हमारी 1.1 वोल्ट नहीं आ रहा था दोस्तों जब हमारी कॉइल इंजेक्ट किया था। ये देखिए ये जो लाइन हमारी सेटिंग था, ये लाइन पर हमारी 1.8 वोल्ट की लाइन यहाँ से क्लियर हो गई, जबकि यहाँ से हमारी सेंसर की लाइन होती है, ये वो लाइन सेटिंग था, लेकिन सेटिंग कुछ अलग सी जगह पर था जो कि इसको फाउंड करने से थोड़ा टाइम लगा। Thanks for बोरेनो टीम. ये जो जी आर वैल्यू, ये जो बिट मैप के थ्रू हमने जो इसका लाइन ट्रेस किए, वो लाइन के वजह से वो फॉल्ट को हमने फाउंड कर दिए, क्योंकि सीपीयू और मेमोरी के तरफ हमने तो हमारी भी था, ये जो हाई रीडिंग्स ले रहा था, मैंने सोच रहा था कि इसका यूएफएस ख़राब हो गई है, लेकिन यूएफएस के तरफ ध्यान देने से पहले मैंने सोचा कि ये देखिए मैंने बोला था कि यहाँ से 0.8 वोल्ट आना चाहिए, यहाँ से 0.8 वोल्ट आने लगा है। अब यहाँ से भी हमारी वोल्टेज कुछ 0.0.5, 0.6 इस तरह से कुछ फ्लक्चुएशन होगा। अब दोस्तों हम मोबाइल को चेक करेंगे कि सॉरी हमारी जो लाइन सेटिंग था वो लाइन पे ट्रेस करेंगे कि वो लाइन पर हमारी वोल्टेज कुछ आ रहा है कि नहीं। ये देखिए यहाँ से भी हमारी 1.8 वोल्ट जो कि सेटिंग था वो आ रहा है। अब दोस्तों यहाँ से हम चेक करेंगे हमारी मोबाइल को ऑन होता है या फिर इस पर अदरवाइज कुछ इशू है, क्योंकि इस पर जो प्रॉब्लम तो था ये प्रॉब्लम को हमने तो फाउंड कर दिया है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों जब हमने इस पर बैटरी लगाया तो ये चार्जिंग लोगो तो अपीयर हो गया, ये चार्जिंग लोगो आ गया। शायद इस पर बैटरी पहले ही इस पर चार्जर कनेक्ट था, उस पर हमने लगा दिया है, तो इस कंडीशन पे इस तरह से आ गया। एक बार इसको हम ओपन करके फिर एक बार फिटिंग करते हैं, ऑन करके एक बार चेक कर लेते हैं कि ये मोबाइल कम्प्लीटली ऑन होता है या फिर रिस्टार्ट होता है, क्योंकि वही कैप तो पैरेलल पे लगी हुई है, वही कैप लगाने की ज़रूरत है। वो कैप लगा देखिए जितने भी कैपेसिटर कंपनी ने दिए गए हैं वो कैपेसिटर फिल्टरेशन की वजह से कभी-कभी आपकी फ़ोन हीट के वजह से भी फिल्टरेशन सब कुछ उसका एक काम होगा, तो कैपेसिटर को ओपन करना ठीक बात नहीं है, तो कैपेसिटर लगाने दे लगाने से भी सही रहेगा। तो ये मोबाइल तो कम्प्लीटली ऑन हो गया दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो पे।